तो भाई VIVA Series का ये सेकंड वीडियो है जिसमें अब अपन लोग बात करने वाले हैं शॉक लगा मतलब कि PN junction की। तो PN junction पर बेस्ड जितने भी वाइवा के questions होंगे वो सब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो भाई, PN junction diode में बेसिकली अपन को एक किट दी होती है, उस किट से अपन लोग VI characteristics बनाते हैं और PN junction का एक कर्व बनाकर लेकर आते हैं। वो हमको VI characteristics forward bias में भी बनानी होती है और रिवर्स बायस में भी बनानी होती है। अगर तुम्हें इसमें कोई दिक्कत है कि फॉरवर्ड बायस क्या होता है, रिवर्स बायस क्या होता है, तो अभी इस वीडियो में तुम्हारे सारे आंसर मिल जाएंगे तुमको एक एक करके। बट एम हमेशा पता होना चाहिए। क्यों पता होना चाहिए एम? क्योंकि अगर एम पता नहीं होगा और एक्सटर्नल ने आके पूछा क्या कर रहे हो, तो अब यो, अब, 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 यो, अब, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, तो अपन वहीं पे अपना वाइवा खराब होना शुरू हो जाता है। ठीक है, इसके बाद जो अपने पास नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो ये सेमीकंडक्टर क्या होता है। तो बिल्कुल सिंपल है, सेमीकंडक्टर मतलब कि ऐसे मटेरियल जिनकी कंडक्टिविटी मेटल से कम होती है मगर इंसुलेटर से ज्यादा होती है, उन सारे मटेरियल्स को हम बोलते हैं semiconductor. Fourteenth group element generally semiconducting behaviour show करते हैं, जिसमें भी मेनली हमारे पास दो हैं, सिलिकॉन एंड जर्मेनियम। तो वो बोलेंगे कौन सा ग्रुप, फोर्टीन्थ ग्रुप, कौन से एलिमेंट्स, सिलिकॉन एंड जर्मेनियम। और बहुत सिंपल सी इसकी डेफिनेशन थी, जिनकी कंडक्टिविटी लाई करे किसके बीच में, कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में, उसको हम बोलते हैं semiconductor. Name different types of energy band. आप कैसे क्लासिफाई करोगे कि ये कंडक्टर है, ये इंसुलेटर है या ये सेमीकंडक्टर है? तो हम बनाते हैं उसके लिए energy band diagram. Energy band diagram हमारे पास दो होते हैं बेसिकली, एक डायग्राम एक ही है, उसमें दो बैंड होते हैं, एक होता है वैलेंस बैंड, एक होता है कंडक्शन बैंड। जो वैलेंस बैंड होता है उसमें होल्स होते हैं, मतलब कि बहुत सारे होल्स जो मूव करते हैं, अभी बताता हूं तुम्हें होल्स भी क्या होते हैं। कंडक्शन बैंड में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इनके बीच का गैप जो है अगर वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होता है तो वो सेमीकंडक्टर होता है। अगर वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच का गैप बहुत ज़्यादा होता है, मतलब थ्री से फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा होता है, तो उसे हम इंसुलेटर कहते हैं। और अगर हमारा जो गैप है वो ओवरलैप कर रहे होते हैं, जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं कंडक्टर। ये सब वाइवा के questions थे, एक के अंदर बहुत सारे questions हैं, ध्यान से। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट आता है वो है define an intrinsic semiconductor. Semiconductors दो तरह के होते हैं, एक होता है प्योर सेमीकंडक्टर, एक होता है इम्प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर मतलब जिसमें आपने कोई भी मिक्सिंग नहीं करी, जनरली सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, उन्हें हम बोलते हैं प्योर सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, अंदर इंट्रिंसिक, अपन नहीं कहते इंट्रोवर्ट इंसान है, मतलब अपने आप में ही रहता है, किसी से घुलता मिलता नहीं है। तो अगर प्योर state में है तो हमारे पास जब मिलाया नहीं तुमने किसी को तो वो हो गया हमारे पास इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर।
इसके बाद हमसे कहा जाएगा define an extrinsic semiconductor. Extrinsic semiconductor क्या होता है, या फिर आपसे कहा जाए इंप्योर सेमीकंडक्टर क्या होता है। जब प्योर सेमीकंडक्टर के अंदर अपन इंप्योरिटीज मिला देते हैं, मतलब कि या तो थर्टींथ ग्रुप एलिमेंट या फिफ्टींथ ग्रुप एलिमेंट मिला देते हैं, तो जो हमारे पास बनता है उसे हम कहते हैं एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इसमें भी दो कैटेगरी होती है, एक होता है एन टाइप, एक होता है पी टाइप। चलिए pledge के वीडियो में पूरी पूरी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तुमको। Which material are commonly used as a semiconductor? Germanium and silicon are used as the semiconductor. अलग अगर तुमसे कहा जाए आर्टिफिशियल तो गैलियम आर्सेनाइड भी यूज होता है, लेड सल्फाइड भी यूज होता है। इनका काम आईआर के लिए होता है। गैलियम आर्सेनाइड का यूज हम सोलर सेल में भी करते हैं, उसको हम लोग, अ, एलईडीज में भी करते हैं। ये छोटे-छोटे questions हैं, पूछे जा सकते हैं। Which of the upper two material has a less energy gap? Energy gap has valued 0.72, ऊपर मतलब कि जर्मेनियम और silicon. So in case of germanium जो हमारा एनर्जी बैंड गैप आता है वो 0.72 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आता है, और इन केस ऑफ, अ, सिलिकॉन ये 0.12 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास आता है। अगर जनरल आंसर करना है तो 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास अगर एनर्जी बैंड गैप है तो वो हमारे पास सेमीकंडक्टर कहलाता है। कंडक्शन बैंड और एनर्जी और वैलेंस बैंड के बीच का गैप, उस गैप को क्या बोलते हैं वैसे? जो गैप होता है वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है फॉरबिडन एनर्जी गैप। अच्छा, ये तो हो गई अपने पास कहानी। अब वाइवा चल रहा है आपका, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो कोशिश करो कि इस तरह से आंसर करो कि वो उस क्वेश्चन में भी, तुम्हारे आंसर में भी एक क्वेश्चन छुपाओ, तो वहीं से वो पूछते चले जाएँगे। जैसे तुमने बोल दिया एक्सट्रिंसिक दो तरह के होते हैं, पी टाइप एन टाइप, तो फिर वो पूछेंगे describe M type semiconductor. N type semiconductor वो सेमीकंडक्टर होते हैं जब अपन पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिला देते हैं, मतलब कि कौन सा फैमिली है पेंटावेलेंट, नाइट्रोजन फैमिली, वहाँ से कोई भी मिला देते हैं तो वो एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है। इसमें मेजॉरिटी में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसीलिए मेजॉरिटी में इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव का एन उठाकर इसको बोल दिया एन टाइप, ठीक है। और माइनॉरिटी में होल्स होते हैं इसमें। सो पेंटावेलेंट इंप्योरिटी मिला दिया जाए, डोनर टाइप इंप्योरिटी मिला दी जाए, या फिर, अ, arsenic, antimony, bismuth fifteenth group element मिला दिया जाए, तो हमारा प्योर सेमीकंडक्टर बन जाता है एन टाइप सेमीकंडक्टर। इसके बाद हमारे पास आता है नेम द पेंटावेलेंट, वो बोलेंगे कौन सी इंप्योरिटीज है, नाम बताओ। तो पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज है phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. But generally अपन लोग आर्सेनिक को लेते हैं क्योंकि इसका latest मैच होता है। अब latest क्या होता है उससे टेंशन मत लो तुम ज़्यादा, बट हम जनरली आर्सेनिक को लेते हैं, सारे के सारों को नहीं मिलाते। इसके बाद अपन से पूछा जाएगा पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है।
तो P type semiconductor, P for positive, तो जिसमें मेजॉरिटी में होल्स होते हैं, माइनॉरिटी में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जब हम थर्टींथ ग्रुप को मिलाते हैं या एक्सेप्टर टाइप इंप्योरिटी को मिलाते हैं तो वो बन जाता है हमारे पास एक प्योर सेमीकंडक्टर से इम्प्योर पी टाइप सेमीकंडक्टर। इसके एनर्जी बैंड डायग्राम भी बनवाए जा सकते हैं, बिल्कुल आराम से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद वो अपन से पूछेंगे नेम द ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज। तो देखो भाई, boron, aluminium, gallium, indium, thallium. Generally अपन लोग इंडियम का यूज करते हैं जब अपन लोगों को पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाना होता है तो, ठीक। इसके बाद हमसे कहा जाएगा व्हाट इज डोपिंग। जब आप किसी प्योर सेमीकंडक्टर के अंदर इंप्योरिटीज को मिक्स करते हो तो ये जो प्रोसेस है ये कहलाती है डोपिंग। कहाँ सुना तुमने सबसे पहले? एथलीट्स को सुना होगा कि वो बोलते हैं डोप टेस्ट में फेल हो गए, मतलब कि उस एथलीट ने या उस पर्टिकुलर ओलंपिक में जो भी इवेंट्स थे उसमें जो पर्सन था उसने ना, खिलाड़ी था, उसने ना ऐसी कुछ खा लिया, गोलियां खा ली जो अलाउ नहीं थी, जिसकी वजह से उसकी बॉडी की इफिशियंसी बढ़ गई। तो ऐसी मेडिसिन को जब उसने अपनी बॉडी में लिया तो इम्प्योर हो गई बॉडी, तो that is actually doping. So doping is mixing of or adding of impurities in a pure semiconductor, that process is called doping. अच्छा, इसके बाद पूछेंगे अपन से व्हाट इज डिप्लीशन लेयर। अब डिप्लीशन लेयर की बात जब होगी तो वो बोलेंगे ये क्या कर रहे हो तुम, PN Junction diode का एक्सपेरिमेंट कर रहे हो। हाँ सर कर रहे हैं। PN junction कैसे बनता है? जब एक पी टाइप सेमीकंडक्टर को एक एन टाइप सेमीकंडक्टर के साथ सैंडविच कर दिया जाता है, मतलब कि आपसे अगर, अच्छा ये ncert में भी दिया है, क्या आप अलग से एक पी टाइप लाओगे मार्केट से, एक एन टाइप लाओगे और जोड़ दोगे तो क्या वो PN junction बन जाएगा?
नहीं।
एक ही चिप के ऊपर एक पार्ट को पी टाइप बनाया जाता है, एक पार्ट को एन टाइप बनाया जाता है, तब जाकर बनता है PN Junction diode. उसका रीजन बताता हूं। उसका रीजन ये है कि जब आप एक पी और एक एन को लेकर चिपकाओगे तो बीच में जो गैप होगा वो मॉलिक्यूलर रेंज से बड़ा हो जाएगा, तो फिर वो इंटरेक्शन ही नहीं हो पाएगा उनके बीच में। इसीलिए हम अलग से जोड़ेंगे तो PN junction कभी नहीं बनेगा। जब हम पी टाइप और एन टाइप बनाते हैं तो क्या होता है, पी में होल ज़्यादा है, एन में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो होल्स आने लगते हैं पी से एन, इलेक्ट्रॉन जाने लगते हैं एन से पी, और जंक्शन पर वो रिकम्बाइन हो जाते हैं और वहां पर एक ऐसा रीजन खड़ा हो जाता है जहां पर कोई भी चार्ज कैरियर नहीं होता है। The region around a PN junction diode where there is no charge carrier is known as depletion region. इससे ज़्यादा उसको उनको उलझाने की कोशिश मत करना, ज़्यादा मैं डिटेल में लेके भी नहीं जा रहा हूँ। क्यों नहीं लेके जा रहा हूँ? क्योंकि तुमने अभी ये पढ़ा नहीं है, तो इसीलिए तुम बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में होगे, और पढ़ा है तो डेफिनेशन क्लियर हो गई। What is, uh, what is junction potential barrier? Potential barrier क्या होता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है? तो जो डिप्लीशन लेयर होती है उसके अंदर आयंस होते हैं, तो उसकी वजह से एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हो जाता है जंक्शन के अक्रॉस, जो होल्स को पी से एन नहीं जाने देता, इलेक्ट्रॉन्स को एन से पी नहीं आने देता, और इसकी वजह से वो जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, अब चार्ज का फ्लो नहीं होता।
उसे हम बोलते हैं पोटेंशियल बैरियर। डेफिनेशन आपके सामने है। The potential difference between junctions ends of the two types of semiconductor due to which no charge carrier flows across the junction is called junction barrier potential और स्टॉपिंग पोटेंशियल। दोनों डेफिनेशन है बहुत important है, डिप्लीशन लेयर की भी और ये फाइनल टर्म के लिए भी और यहाँ पर भी। इसके बाद what is biasing. अभी आपने जो PN junction बनाया उसमें बैटरी थोड़ी ना लगाई, तो अगर आपने PN junction में बैटरी लगा दी तो फिर वो कहलाता है बायसिंग। अब क्या होगा, आप हायर पोटेंशियल को पी से लगा सकते हो और लोअर पोटेंशियल को भी पी से लगा सकते हो, इसीलिए अब आपके पास जो बायसिंग हो गई वो दो तरह की हो गई, ठीक है। सो बायसिंग मतलब applying an external potential difference more than the potential barrier, मतलब पोटेंशियल बैरियर से ज्यादा ही लगाओगे, नहीं तो अगर आपने कम लगाया तो फुद्दू वो जा ही नहीं रहे थे और तुमने लगाया ही नहीं ज्यादा तो वो जाएँगे क्यों। तो फ्लो तभी होगा जब पोटेंशियल बैरियर से ज्यादा होगा। और इसीलिए जब हम बाहर से जो बैटरी लगाते हैं तो हम बोलते हैं हम सर्किट की क्या कर रहे हैं, हम सर्किट की कर रहे हैं बायसिंग। फिर अपन से बोला जाएगा give names of two types, different types of biasing. Two types की होती है, एक होता है फॉरवर्ड बायस, एक होता है रिवर्स बायस। अगर आपने पी टाइप सेमीकंडक्टर को PN junction में हायर पोटेंशियल पे लगाया एन के कंपैरिजन में, तो फॉरवर्ड बायस, पी को पॉजिटिव से एन को नेगेटिव से, सीधे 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 का हिंदी हो गया फॉरवर्ड। अगर आपने पी को लोअर पोटेंशियल से नेगेटिव से और एन को पॉजिटिव से, मतलब हायर पोटेंशियल से, अगर P lower potential N higher potential, तो उसे हम कहेंगे, अ, रिवर्स बायस। ये ध्यान रखना, और यही तो तुम्हें करना है। सर्किट डायग्राम भी इसी पर बेस्ड है, वो भी पूछ सकते हैं तुमसे। How does the biasing affect the thickness of the depletion layer? अगर आपने बायसिंग के कारण, मतलब फॉरवर्ड बायस या रिवर्स बायस की आप बात कर रहे हो, तो वो आपकी डिप्लीशन लेयर को कैसे अफेक्ट करेगी? तो फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होता है, रिवर्स बायस में आइडियली नहीं होता। फॉरवर्ड बायस में जो डिप्लीशन विड्थ है वो कम हो जाती है और जो रिवर्स बायस है उसमें डिप्लीशन विड्थ बढ़ जाती है। बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, इनफैक्ट तुम्हारे board के लिए भी बहुत ज़्यादा important है। So depletion width increases in case of reverse bias, decreases in case of forward bias. इसके बाद how does the biasing resistance affected. भैया देखो, फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो हो रहा था, डिप्लीशन विड्थ कम हो रही थी, रेजिस्टेंस भी डिक्रीज हो रहा था। रिवर्स बायस में आपकी डिप्लीशन विड्थ बढ़ रही थी, आपका रेजिस्टेंस भी बढ़ रहा था। आइडियली फॉरवर्ड बायस में जीरो रेजिस्टेंस होता है और रिवर्स बायस में इनफाइनाइट रेजिस्टेंस होता है, फ्लो ही नहीं होता। वीडियोस में समझ में आ जाएगा और अच्छे से। Draw the IV characteristics for the diode. So diode में ये जो छोटा सा जोन है, ये जोन हमारे पास है पोटेंशियल बैरियर का। इसके बाद जैसे ही वोल्टेज बढ़ता है वैसे ही करंट बढ़ना स्टार्ट हो जाता है।
ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है फॉरवर्ड बायस कैरेक्टरिस्टिक्स और ये हमारे पास क्या है, रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक्स। यहाँ पर एक फिनोमिना होती है जिसको अपन बोलते हैं ब्रेकडाउन। जब आप रिवर्स बायस में वोल्टेज की वैल्यू को बढ़ाते हो तो होता यह है कि एक टाइम के बाद जंक्शन पर बहुत सारे चार्ज कैरियर जनरेट हो जाते हैं और उसकी वजह से अचानक से करंट बढ़ जाता है उसी वोल्टेज पर। उस वोल्टेज को बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। जीनर ने इस पर बात की थी, इसलिए जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज भी बोलते हैं। जीनर अब अपने सिलेबस में नहीं है, इसलिए उस पर डिस्कशन नहीं कर रहा हूं। तो ये आपके पास वाइवा के कुछ सिलेक्टेड questions थे जो आपसे 99% चांसेस है कि पूछे जाएंगे। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि वो पूछेंगे, बट वही मैं जैसा हमेशा कहता हूं, एवरीथिंग डिपेंड्स अपॉन एक्सटर्नल। वो क्या आपसे पूछना चाह रहे हैं, अगर नॉलेजेबल होंगे इन्हीं में से पूछेंगे, अगर वो थोड़ा सा इधर उधर का सोच रहे होंगे तो फिर वो कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे। That depends upon the external. तो इस वीडियो में तो इतना ही। Keep subscribing, keep liking the videos, keep supporting us. Physics Baba is supporting you, you all should support Physics Baba. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।